हेलो एब्रीवन जी हां आज हम चलेंगे हमारे पार्ट फॉर पे जो की है टरंट अफेर ये है जनुरी से लेकर जून 2020 तक के most important question ताकि आपको कोई भी exam ना निकलने पाए और special focus किया गया है हिमाचल प्रदेश एड्मिनिसेटरिन सर्विस पे तहसील welfare officer और जो cooperative office है उनके उपर और secretary ये जो पोस्टे हैं बहुत important पोस्टे हैं और सबसे बड़ी बात जो हमें देखने को मिलेगी कि आज की डेट में maximum जो exam में current affair जो आ रहा है ताकि आपका एक भी question ना छूटने पाए तो हमने सभी important question cover किये हैं तो आज के हम चलते हैं अपने questions पर और इससे पहले आप please हमारे वीडियो को like कीजिए, share कीजिए and subscribe कीजिए मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं study दरपन 111 question NASA ने हाल ही में जो Hubble telescope है उसका नाम बदल कर किस विज्यानिक के नाम पर रखा है इसके option है जो यह इसका answer है वो बिलकुँ absolutely B, B is the right answer इसका जो हमें telescope है इस scientist के नाम पर रखा गया है अब हम चलेंगे 112 question की और Recently who became the first Indian to be awarded the UN military gender advocate award हाल ही में कौन UN military gender advocate award से सम्मानित होने वाली first Indian बनी है जी हाँ इसका जो बिलकुँ right answer है वो है option D, सुमन गवानी सुमन गवानी is the right answer हमना next question है हाल ही में कौन फिकी ladies organization FLO की नई रास्टिय अध्यक्षिन न्युक्त की गई है जी हाँ इसका जो बिलकुँ right answer है वो है हमारा पास option D, option D is the right answer जहानभी फुकन , वर थाइरोड day jो हम word thyroid day है वो हर वर्ष का मनाय जाता है जी हाँ मनाय जाता है 24th मई 25th मई को ये मनाय जाता है जो thyroid है वो दो टाइप का होता है हिपो और एक हाइपो तो हिपो में आद्मी बहुत ज़्यदा मोटे होने लग जाता है और हाइपो के अंदर पतला होने लग जाता है दोनों थाइरोइड बहुत ही ख़दरनाक बिमारी है और यह ज़्यादा आपको फिमेल में देखने को मिलेगी अब हम चलते हैं नेक्स कोशन की और विच स्टेट गवर्मेंट किस रज्य कि सरकार ने हाली में सब को रोजगार मिलेगा नमक योजना का उद्गातन किया जी हाँ वो कौन सी स्टेट गवर्मेंट है जिसने यह स्टार्ट किया तो इसमें ऑप्शन सी, MP, Madhya Pradesh जी हाँ, Madhya Pradesh is the right answer Recently who has become the first state in India to give sports industry status तो यह अपने आप में ही है कौन खेलों का उद्योग का दर्जा देने वाला भाट का पहला राज्य बना है तो यह हमारा नोर्थ इस्ट है, नोर्थ इस्टेट की बात की जाए तो इसमें आंसर होगा आपका D, Mizoram Mizoram is the right answer फिर चलते हम next question की ओर 117 पे किस रज्य की सरकार ने MSME एक्षेत्र को सहरा देने है तो restart नमक करेकरम शुरू किया जी हाँ, restart की बात की जाए क्योंकि COVID-19 के कारण आपको पता ही होगा कि बहुत जो MSME है, जो middle, जो हमको यह sector देखने को मिल रहा है मिडियम वाला, इसके अंदर बहुत ही जदा हमको deficit देखने को मिला जो COVID-19 हमें जो disease देखने को मिली तो इसके अंदर जो restart हमें देखने को मिला कौन से stage ने अभी हाली में launch किया है तो इसका answer आएगा C, Andhra Pradesh Andhra Pradesh is the right answer World Turtle Day जी हाँ, World Turtle Day की बात क्यों विश्व कच्छुआ दिवस यह हर साल कब मनाय जाता है यह मनाय जाता है 23rd माई तो इसमें answer आजाएगा option A option A is the right answer Next जो question है हाल ही में जो खिलारी बलबीर सिंग सीनियर है उनका निधन हो गया यह बहुत important है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यह बुड़े हो गए थे और वह किस खेल से सम्मंदित थे तो यह थे हौकी से और इन्होंने इसके इंदर Olympic भी हांसिल किया था बहुत ही अच्छे खिलारी थे बहुत ज़्यादा यह मतलब यह एज हो चुकी थी इनकी तो तब डेथ हुई है नेचरल डेथ हुई इनकी अब चलते हैं मागे 120 questions पे किस भारतिय मूल के व्यक्ति को हाल ही में वार्ड बैंक में जलवायू परिवर्तन और आपदा परबंदन की जिम्मेवारी सौंपी गई है जी हाँ तो इसका जो अंसर आएगा option B option BA for Indian है जिनने अभी अभी वर्ड बैंक के अंदर जिम्मेवारी सौंपी गई है जलवायू climate change के उपर और disaster management पे तो अभास जा option B is the right answer international tea day अगर अंतर राष्ट चाय दिवसकी बात की जाए तो हर वर्ष का मनाया दो चाय है वो अंगरेंजों नहीं start की जैसे पता होगा लेकिन हर साली का मनाया जाता है और किस दीके से पूर इंडिया में आज की डेट में तो consume किया जाता है तो इसका जो right answer है वो है option A on 21st माई 21st माई is the right answer RBI ने हाल ही में रेपो रेट में कितने परसेंट की कटोती करने घोशना की यह तो जो time of change होता रहता है और पॉइंटों में ही इसका लेकिन इस बार कुछ से ज़्यादा प्रेपो रेट में कमी कही गई है तो इसका जो बिलकुल सही जबाब है वो है option B 0.40% 0.40% is the right answer अब चलते हैं अपने next question की और यह जो question है की recently who has been appointed as the new chairman of नबाड तो इसमें जो हमारा बिलकुल सही जबाब है वो है गोविंद राजूलू चिंटला जी हाँ option C is the right answer next question है हमारा अंतर राष्ट्रिय जय विवित्था दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है जी हाँ जो इसका answer आएगा वो आएगा option A 22 मई 22 मई को हर साल हम अंतर राष्ट्रिय जय विवित्था दिवस मनाते आ रही है अब चलते हम next question की और next question है कौन व्यक्ति हाल ही में भारतिय इस्पात संग Indian Steel Associations के नए अध्यक्ष बने है जी हाँ इसका जो answer है वो है दिलीप उमेन option C is the right answer on which date is anti-terrorism day celebrated every year in India जो आतंगवद विरोधी दिवस है किस तारीक को हर साल मनाया जाता है तो उसका answer आएगा हमारा option A 21st मई 21st मई is the right answer next question है हमारा यह बहुत important question है अगर यहाँ पर बात की जाए तो किस रज्य की पुलीस ने हाल ही में परवासी मजदूरों के लिए चर्ण पादू का भिहान शुरू किया सबसे पहली बात आती है चर्ण पादू का तो यह उसी से जुड़ा हुआ है जब भरत जी जब आये थे यह समझे लिए जंगल में और सबसे जंगल राम जी को लेने के लिए आये थे तो उन्होंने की जाने से मना कर दिया था और उन्होंने उनकी जो चर्ण पादू काई थी वो ले ली थी तो वो कहा की बात है वो है फोरेश्ट की बात जंगल की बात और पूरे इंडिया में सबसे ज़दा फोरेश्ट आपो कहा देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे MP अब चलते हैं अपने next question की और recently अगर बात की जाए हाल ही में कौन वीडियो के जरी है KYC सभीकार करने बारा भारत का पहला बैंक बन गया है यह है कोटेक महिंदरा बैंक कोटेक महिंदरा बैंक is the right answer option D is the right answer अगर मैं इसकी बात करूँ तो विश्व मदुमक्ही दिवस हर वर्ष कम मनाए जाता है तो इसका जो answer है वो है हमारा on 20th माई A is the right answer which Indian has recently been appointed as a chairman of the next executive board of the WHO यह भी अपने आप में बहुत important question है कि जो WHO है उसका अगला कर्यकरी board का देख्ष किसे निक्ट किया गया तो इसका जो बिल्कुल right answer है वो है option C Dr. Harshowardhan Harshowardhan is the right answer Recently how many times has the Benjamin Netanyahu यह आपको पता ही होगा यह इसराइल के PM है अब बात आई है कि अब तक वो कौन सी हो इसराइल के पधान मंतरी बने है जी हाँ अगर आपने इसको याद करने का बिल्कुल अच्छा और सिंपल सा तरीका है नेतन याहू अगरी बात की जाए इसराइल की तो इसका आपका फिफ्थ है वो पांचमी वार बने है हाँ जी जो हमारा next question आएगा आप वो है scientist of which country have recently discovered super earth कि किस देश के जो scientist है उन्होंने अर्थ के जैसा एक ग्रैक होजे लिया है जिसका नाम रखता है उन्होंने super earth तो first of all इसका जो answer आएगा उसको बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि वो जो country है जो इसका answer वे सुपर अर्थ की उन्होंने खोज किया चलो इसका answer भी बताई दिया जाए इसका answer जो आएगा option C is a right answer न्यूजी लेंड अब बात आती है जो न्यूजी लेंड के scientist यह उन्होंने super earth की खोज किया अब बात आती है इसका नाम super earth क्यों रखा गया क्योंकि यह जो ग्रह है बिल्कुल प्रिथवी के size और जैसे हमारा यह अपने अक्ष पे घूमती है उसके जैसा ही यह planet भी घूम रहा है लेकिन यह हमारी earth से बड़ा है that's why इसका नाम पड़ा super earth अब बात आती है according to scientist यह जो planet है वो ठंडा हो सकता है इस कारण से इसमें पानी अपनी liquid अवस्था में मुझूद नहीं हो सकता naturally है वो आपको solid में मिलेगा ice में मिलेगा यह गरह द्रव्यवान में भारी है इसमें आपको जो द्रव्यवान है वो ज्यादा मिलेगा और इसकी तारों के चारों और घूमने में 617 दिन लग सकते हैं तो यह बात निजिलेंड के scientist ने बताई है अब देखो इस पर आगे कितना काम होता है फिर हम आगे जैसे जैसे इसका हमें पता चलेगा हम आपसे संजा करेंगे तो हमारा next question जो है जी हां भाज next question है विश उच रक्त चाप दिवस वर्ड हाइपर टेंशन डे हर साल कम मनाया जाता है तो इसका जो आंसर है वो है option A on 17th mai 17th mai is a right answer which state government has recently launched cyberspace accelerator to promote startups जी हां बहुत ही important question है किस रज्य की सरकार ने हाल ही में startup को बढ़ावा देने हैं तो cyberspace accelerator launch किया है तो naturally है यह South India का हो सकता है क्योंकि cyberspace से जुड़े हुए वही state है वहीं पर आपको scientists ज्यादा मिलेंगे वहीं पर आपको इस रो भी मिलेगा तो इसका जो बिलकुल सही जबाब है वो है option C, करनाटका is a right answer free में आवा जाही हो सके उनकी तो अभी अभी यह introduce किया गया है अब चलते हैं हम अपने next question पे और next question में जाने इस पहले हम आपको बता दें कि तहसील welfare officer जो हिमाचल में तहसील welfare officer है जो कि October में होना है और सबसे बड़ी बाद कि जो cooperative जो cooperative exam है हिमाचल cooperative bank का इसके अंदर जो भी से लेपस है उसके लिए भी हम धिरी धिरी अब आपके आगे वीडियो लाएंगे ताकि maximum बच्चों का जो भी hard work कर रहे हैं वो उनको हम smart work करवा सके हैं और वो अपनी achievement को जल्दी जल्दी as soon as possible आप उसको achieve कर सके हैं और हिमाचल administrative services के लिए भी हम special course लेकर आ रहे हैं जिसमें हिमाचल is the main part अगर मैं बात करूँ हिमाचल के जितने भी exam है उसमें जो हिमाचल है उसका बहुत ज़्यदा question आता है उसका जो ratio होगा वो बहुत crucial होता है आप उसके लिए हम special उसके लिए question ला रहे हैं काश दिवस की वो हर वर्ष का मनाया जाता है वो मनाया जाता है every year option A on 16th मई 16th मई is the right answer international museum day जी हाँ यहाँ यहाँ पर बात कीज़ें अंतराश्टी संग्राले दिवस हर वर्ष का मनाया जाता है तो यह है option A 18th मई is the right answer तो आपको कोई भी question में doubt query हो तो आप जुरूर comment कीजिए और like जूर कीजिए ताकि हमें पता चल सकेगी आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं next जो question है हमारा किस राज्य की स्रकार ने हाल ही में राजीव गांदी किसान न्याई योजना शुरू की है naturally अगर इसकी बात की जाए तो राजीव गांदी ये Congress वाले ही state कर सकते है पंजाब में भी आपको government मिलेगी राजिस्तान में मिलेगी स्राइट भी मिलेगी लेकिन इसका जो बिलकुल real answer है जी गांदी किसान न्याई स्कीन तो ये आपको मिलेगी 36 गार that's why answer is the C आज का हमारा second last question है recently which what telecom day अगर बात कीज़े 17 माई 2020 को दुनिया भर में कौन सा विश्व दूर संचार दिवस मनाया जाता है तो इसका जो answer आएगा वो आएगा 51st जी हां 51 आज का last and final question international family day is celebrated every year अगर इसकी बात की जाए तो अंतर राष्ट्रिय प्रिवार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है ये मनाया जाता है हमारा 15th माई को तो इसका जो answer आएगा वो आएगा option A 15 माई is the right answer अगर इसकी बात की जाए 15 माई की तो अंतर राष्ट्रिय प्रिवार दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये हम कब से start कर रहे हैं ये सबसे पहली बार जो मनाया गा 1996 में ये 1996 को मनाया गया था फर्स टाइम और इसकी उस टेम क्या थी इसकी थीम थी गरीबी और बेघरता ये थीम थी इसकी और 1996 के बाद International Family Day है एक खास थीम के जरिये मनाया जाता है अब बात आती है 2020 की थीम क्या है तो इस साल इसकी जो थीम है वो है प्रिवार और जलवायू संबंध तो ये इसकी थीम है तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कॉमेंट कीजिए लाइक कीजिए शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं हम अपने नेक्स वीडियो कर दो आपको ये लाइक कीजिए